नमस्कार सभी EPS 95 पेंशन धारकों का आज के इस वीडियो में स्वागत है। जैसा कि सभी EPS 95 पेंशन धारकों को अवगत था कि 6 सितंबर 2021 को EPFO board की बैठक होने वाली है, जिसमें EPS 95 पेंशन धारकों की जो न्यूनतम पेंशन बढ़ोतरी है तो इसके ऊपर फैसला लिया जा सकता है। तो उस बैठक के बारे में आज मैं आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ। तो जी हाँ, इस बैठक में EPS 95 पेंशन धारकों की पेंशन बढ़ोतरी के संदर्भ में कोई भी अपडेट नहीं है, क्योंकि यह बैठक EPS 95 पेंशन धारकों की पेंशन बढ़ोतरी के लिए नहीं थी। EPS 95 पेंशन धारक आस लगाए हुए थी, क्योंकि यहाँ पर देश के जो लीडिंग न्यूज़पेपर है, लीडिंग मीडियाज है, तो उनके द्वारा जानकारी दी गई थी कि EPFO board की 6 सितंबर 2021 को जो बैठक होने वाली है तो उसमें EPS 95 पेंशन धारकों की पेंशन को 9000 रुपये तक बढ़ाए जाने पर फैसला लिया जा सकता है। फिलहाल इन न्यूज़पेपर में ये भी नहीं कहा गया था कि इसमें फैसला होगा ही, पर यहाँ पर आशंका जताई जा रही थी कि इस बैठक में EPS 95 पेंशन धारकों की पेंशन बढ़ोतरी के ऊपर फैसला लिया जाएगा और EPS 95 पेंशन धारकों की पेंशन में बढ़ोतरी हो जाएगी। पर ऐसा नहीं हुआ है, क्योंकि यह बैठक EPS 95 पेंशन धारकों की पेंशन बढ़ोतरी के लिए नहीं थी, क्योंकि यह बैठक सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज की बैठक नहीं थी। यह केवल EPIC की छियालीसवीं बैठक थी और इसमें इसी के संदर्भ में चर्चा की गई है। और EPS 95 पेंशन धारकों की जो पेंशन बढ़ोतरी है तो उसके संदर्भ में कोई भी यहाँ पर चर्चा नहीं की गई है, ना ही पेंशन बढ़ोतरी के प्रस्ताव इस बैठक में रखा गया और इसके ऊपर चर्चा की गई और ना ही इसके ऊपर कोई फैसला दिया गया था। तो जी हाँ, EPS 95 पेंशन धारकों को मैं अवगत करवाना चाहूँगा कि सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज की जो आगामी बैठक है तो उस बैठक के बारे में हमें जब भी अपडेट मिल जाएगा तो उसके बारे में हम आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी देंगे। तो जी हाँ, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि इस बैठक में कौन-कौन सा अपडेट यहाँ पर था, तो वो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि यहाँ पर बताया गया है कि reliability learn that the two twenty ninth meeting of CBT that is Central Board of Trustees EPF was not held on 6th of September 2021. Only 46 meeting of PEIC was held on twenty was held on 6th of September 2021। तो जी हाँ, यहाँ पर EPS 95 पेंशन धारकों की पेंशन बढ़ोतरी के संदर्भ में इस बैठक में कोई भी अपडेट नहीं दिया गया है, कोई भी चर्चा नहीं की गई है। तो आपको मैं यहाँ पर ये जो जानकारी थी तो उसी के बारे में अपडेट दे रहा था, क्योंकि अगर आपको इस बैठक के बारे में अभी तक जानकारी नहीं मिली हो तो वो मिल जाए और आप जो है वो सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज की जो बैठक होने वाली है तो उसके बारे में आपको जो है वो जब भी अपडेट आएगा तो हम आपको बता सके, तो उसके बारे में पता चल सके। तो जी EPS 95 पेंशन धारकों के लिए ये जो अपडेट था तो उसी अपडेट के बारे में मैंने आपको जानकारी दी। वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करते चलिएगा और ऐसे ही अपडेट जानने के लिए, जो सही सही अपडेट होते हैं वो जानने के लिए EPS 95 पेंशन धारकों की पेंशन बढ़ोतरी के संबंधित अपडेट को जानने के लिए, EPS 95 पेंशन धारकों की उच्च पेंशन से संबंधित अपडेट्स को जानने के लिए अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रख लीजिए, ताकि जो आने वाले अपडेट है, आने वाली न्यूज़ है, तो उसके बारे में आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो चलिए आज के इस वीडियो में यही अपडेट था, तो और उसी अपडेट के बारे में मुझे आपको जानकारी देनी थी। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करते चलिएगा और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ताकि इस वीडियो के बारे में, इस जानकारी के बारे में सभी EPS 95 पेंशन धारकों को पता चल सके। तो चलिए आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आगे भी ऐसे ही अपडेट हम आपके लिए लेते आते रहेंगे। तब तक आप सभी अपना ख्याल रखिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करते चलिएगा और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा पेंशन धारकों के साथ शेयर भी कीजिए, ताकि अपडेट के बारे में सभी को पता चल सके। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही एक नई अपडेट के साथ। तब तक आप सभी अपना ख्याल रखिए, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए और आप सभी को मेरा नमस्कार।
इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको कोई सवाल है या फिर कोई कमेंट है तो आप इस वीडियो के नीचे जो कमेंट बॉक्स है वहाँ पे कर सकते हैं। और साथ में दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो उसके बाद बेल का आइकॉन आएगा उसे भी आप प्रेस कर दीजिए, ताकि मेरे जो आने वाले वीडियोज़ है वो सबसे पहले आपको देखने को मिल सके।